Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे Class 10 की worksheet नंबर 79। बच्चों, ये worksheet Class 10 की सामाजिक विज्ञान इतिहास की worksheet है, जिसमें हमें मैप वर्क करना है और भारत के राजनीतिक रेखा मानचित्र पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशनों से संबंधित कुछ स्थलों को प्रदर्शित किया गया है। उनकी पहचान कीजिए और उनके नाम लिखिए। तो मैप वर्क करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ बच्चों सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की जो worksheet है, इस worksheet में हम लोग इतिहास विषय के कांग्रेस के अधिवेशन को, तो सबसे पहले हम समझते हैं कि कांग्रेस के अधिवेशन होते क्या थे। आपको मैंने बताया है कि 1885 में कांग्रेस का गठन हुआ था। 1885 ईस्वी में, 1885 में एक अंग्रेज थे ए ओ ह्यूम, ए ओ ह्यूम, और ए ओ ह्यूम के प्रयत्न से कुछ भारतीय लोगों को मिलाकर एक ऐसे संस्था की स्थापना की गई जो कि भारतीय लोगों की बात को अंग्रेजों तक पहुंचा सके और अंग्रेजों की बात को भारतीय लोगों तक पहुंचा सके। शुरू में कांग्रेस का उद्देश्य यही था, लेकिन आगे चलकर धीरे-धीरे कांग्रेस के उद्देश्य में परिवर्तन आया और धीरे-धीरे कांग्रेस स्वराज्य की ओर, स्वतंत्रता की मांग की ओर बढ़ने लगी। तो इसलिए कांग्रेस के नेताओं ने समझा कि कांग्रेस को सिर्फ एक जगह तक सीमित रखने से काम नहीं चलेगा, कांग्रेस को पूरे देश में फैलाइए। और पूरे देश में फैलाने के लिए हर साल कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन किया जाता था, वार्षिक बैठक। वह वार्षिक बैठक प्रत्येक वर्ष, आज इस साल कलकत्ता में, तो किसी साल बम्बई में, किसी साल मद्रास में, तो किसी साल पटना में, कभी गया में, कभी लखनऊ में, कभी लाहौर में, इस तरह से कभी सूरत में, इस तरह से पूरे देश में हर साल फैलाकर कांग्रेस का अधिवेशन किया जाता था, ताकि वहाँ के लोग भी कांग्रेस से जुड़ सकें और कांग्रेस अखिल भारतीय संस्था के रूप में उभरे। तो कांग्रेस अखिल भारतीय संस्था के रूप में उभरी भी। तो इसी के क्रम में आज हमें यह देखना है कि कलकत्ता अधिवेशन 1920 हुआ था, तो कलकत्ता भारत के मैप में कहाँ है, और नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 में हुआ था, कलकत्ता अधिवेशन सितंबर 1920 में हुआ था और नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 में हुआ था। तो इसमें हम देखेंगे कि ये दोनों कहाँ हैं और मद्रास कहाँ है। मद्रास आज के चेन्नई को हम लोग मद्रास कहते हैं, सॉरी पहले का जो चेन्नई था सॉरी मद्रास था उसको आज हम लोग चेन्नई कहते हैं। और आज के कलकत्ता, पहले के कलकत्ता को हम लोग कोलकाता कहते हैं। ऐसा नाम चेंज होने के बाद हुआ है। सबसे पहले कलिकता नाम का एक गांव था जहां पर कि कलकत्ता शहर बसाया गया था। तो आप भारतीय मैप देख रहे हैं तो मैप वर्क जो होता है पाँच नंबर इसमें आपको मिलने वाले हैं और पाँच नंबर निश्चित ही मिल जाते हैं अगर आप सही ढंग से कार्य करते हैं तब। मैप वर्क करने के लिए आप हमेशा पेंसिल का उपयोग कीजिएगा और उस पेंसिल से ही मैप पर कोई काम करेंगे। इस तरह की सीट आपको परीक्षा में मिल जाएगी। तो बच्चों यह जो आप देख रहे हो यह है पश्चिम बंगाल और पश्चिम बंगाल में ये जगह है कलकत्ता। तो कलकत्ता में कलकत्ता में सितंबर 1920 में यहाँ कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। और ये है नागपुर। नागपुर महाराष्ट्र में पड़ता है। आप मैप में देख भी रहे हो कि महाराष्ट्र का भाग है। तो ये नागपुर है और ये नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 में हुआ था। नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 में यहाँ अधिवेशन हुआ था, कांग्रेस की बैठक हुई थी। और उसके बाद ये है मद्रास, इसको हम लोग चेन्नई के नाम से भी जानते हैं। उस समय मद्रास ही बोला जाता था, मद्रास। तो यहाँ मद्रास में कांग्रेस की बैठक यहाँ हुई थी। ये 1927 ईस्वी में हुई थी। तो इस तरह से हमने तीनों जगहों को मैप पर आइडेंटिफाई कर लिया, पहचान लिया। आप इन सब का पहचान अपने दिमाग में बनाए रखिएगा। तो बच्चों ये थी आसान सी worksheet और इस worksheet में हमें इतिहास में हुए कांग्रेस के अधिवेशन के स्थलों को पहचानना था। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और अपने दोस्तों के बीच शेयर तो जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.